अस्सलामुअलैकुम। आज की हमारी इस वीडियो में हमारे पास टॉपिक है कि सेंटर ऑफ द रिंग और उसी के साथ हमारे पास एक थ्योरम है कि proof that centre of the ring is a sub ring. सबसे पहले हम सेंटर ऑफ द रिंग की डेफिनेशन देख लेते हैं कि हमारे पास सेंटर ऑफ द रिंग होता क्या है, देन हम प्रूफ की तरफ चलेंगे। Let R be the ring, the set Z of R equal है x belong to R such that x R equal है R x for all R belong to R is called the centre of the ring. ये थी हमारे पास formal definition centre of the ring की। अगर हम सिंपल डेफिनेशन की बात करें तो हमारे पास simple centre of the ring की डेफिनेशन है कि ऐसा रिंग का एलिमेंट जो रिंग के बाकी तमाम एलिमेंट्स के साथ कम्यूट करे तो हमारे पास सेंटर ऑफ द रिंग कहलाएगा। जैसे कि हम ग्रुप थ्योरी में भी जानते हैं कि ऐसा एलिमेंट जो ग्रुप के बाकी तमाम एलिमेंट्स के साथ कम्यूट करता है तो वो हमारे पास centre of the ring sorry centre of the group कहलाता है। इसी तरह रिंग में भी रिंग का ऐसा एलिमेंट जो रिंग के बाकी तमाम एलिमेंट्स के साथ कम्यूट करे तो हमारे पास सेंटर ऑफ द रिंग कहलाता है। फॉर एग्जांपल अगर हम रिंग ऑफ रियल नंबर्स की बात करें तो रियल नंबर्स में हमारे पास तमाम एलिमेंट्स एक दूसरे के साथ कम्यूट करते हैं। तो मीन्स के जो हमारे पास सेट ऑफ रियल नंबर्स जो कि हमारे पास रिंग है उसका जो सेंटर है वो भी हमारे पास itself set of real number ही होगा। इसी तरह अगर हम सेट ऑफ इंटीजर की बात करें तो उसका सेंटर भी हमारे पास सेट ऑफ इंटीजर ही होगा। कम्प्लेक्स नंबर का सेंटर भी हमारे पास कम्प्लेक्स नंबर ही होगा क्योंकि तमाम एलिमेंट्स आपस में क्या करते हैं, कम्यूट करते हैं। इस तरह मॉडुलो क्लासेस का सेंटर भी हमारे पास मॉडुलो क्लासेस इटसेल्फ ही होंगी। ये हमारे पास है इन्फिनाइट रिंग्स की एग्जांपल की इनका जो सेंटर वो होता है वो इटसेल्फ ही आप भी होती हैं। अगर हम फिनाइट रिंग की बात करें तो फिनाइट रिंग में हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं टू क्रॉस टू मैट्रिसेस की, जिसमें हमने सेंटर फाइंड करना है। तो हमारे पास रिंग आ जाएगी कि अभी यहाँ पे हमारे पास M two cross two matrices की फिनाइट रिंग है जिसमें से हमने सेंटर बताना है। और याद रहे रिंग में हमारे पास एक से ज़्यादा सेंटर हो सकता है। और यहाँ पे जो नल मैट्रिक्स है हमें पता है आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, और हमें पता है कि आइडेंटिटी अगर ग्रुप में हो या रिंग में वो हमेशा रिंग या ग्रुप के एलिमेंट्स के साथ कम्यूट करती है। मींस के वो आइडेंटिटी जो होती है वो ऑलवेज हमारे पास सेंटर ऑफ द रिंग या सेंटर ऑफ द ग्रुप होती है। अब हमने बाकी मैट्रिसेस को चेक करना है कि वो हमारे पास सेंटर ऑफ द रिंग है या नहीं। आइडेंटिटी तो हमारे पास सेंटर ऑफ द रिंग कहलाएगी। अब हम चेक कर लेते हैं two cross two matrices zero one zero zero को। तो जब हमने ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो को रिंग के बाकी एलिमेंट्स के साथ कम्यूट करवाया तो हमने फर्स्ट लिखा zero one zero zero multiply one zero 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 equal है। यहाँ पे हमने लेफ़्ट साइड से मल्टीप्लाई करवाया है और यहाँ पे हमने जिसको चेक करना है कि वो हमारे पास सेंटर है या नहीं, उसको राइट साइड से मल्टीप्लाई करवाया। जब हमने लेफ़्ट साइड से मल्टीप्लाई करवाया, यानी जब हमने रो को कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करवाया, जैसे कि मैट्रिक्स में मल्टीप्लिकेशन करते हैं, तो लेफ़्ट साइड का आंसर हमारे पास ज़ीरो ज़ीरो यानी नल मैट्रिसेस आ गया। और जब हमने राइट साइड पे मल्टीप्लाई करवाया तो उसका आंसर हमारे पास ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो की फॉर्म में आ गया। इसका मतलब कि दोनों साइड हमारे पास इक्वल नहीं है, तो मीन्स के जो हमारे पास ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो ये हमारे पास सेंटर ऑफ द रिंग नहीं है। अब अगर हम वन ज़ीरो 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 की बात कर लें तो अभी हमने जब ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो को वन ज़ीरो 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 के साथ मल्टीप्लाई करवाया तो ये कम्यूट नहीं कर रहा था, मीन्स के जो हमारे पास वन ज़ीरो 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 ये भी हमारे पास सेंटर ऑफ द रिंग नहीं होगा। अब अगर हम वन वन ज़ीरो ज़ीरो की बात कर लें तो इसको जब हमने वन ज़ीरो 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 साथ लेफ़्ट साइड से भी और राइट साइड से भी मल्टीप्लाई करवाया तो लेफ़्ट साइड पे हमारे पास आंसर आया वन ज़ीरो ज़ीरो और राइट साइड पे हमारे पास आंसर आया वन वन ज़ीरो ज़ीरो। तो मीन्स के ये भी दोनों साइड हमारे पास इक्वल नहीं है, तो मीन्स के ये भी हमारे पास सेंटर ऑफ द रिंग नहीं कहलाएगा। तो मीन्स के इस फिनाइट मैट्रिसेस में हमारे पास जस्ट जो नल मैट्रिसेस है, यानी हमारे पास जो ज़ीरो ज़ीरो आइडेंटिटी मैट्रिक्स है वो हमारे पास क्या है, सेंटर ऑफ द रिंग है, जो कि हमने M two cross two matrices की फिनाइट रिंग ली थी। तो इस तरह हम किसी भी रिंग में सेंटर ऑफ अ रिंग बता सकते हैं कि रिंग का ऐसा एलिमेंट जो रिंग के बाकी तमाम एलिमेंट्स के साथ कम्यूट करे वो हमारे पास सेंटर ऑफ द रिंग कहलाएगा। अब हमारे पास एक प्रूफ है कि हमने प्रूफ करना है कि क्या हमारे पास जो सेंटर ऑफ द रिंग वो Subring ऑफ द रिंग है। तो प्रूफ में हमारे पास क्या आ जाएगा कि proof that center of the ring is a ring sub ring. सही है, हमने प्रूफ करना है कि जो हमारे पास सेंटर ऑफ द रिंग वो हमारे पास Subring है। तो Subring की जब हमने डेफिनेशन डिस्कस की थी तो वहीं पे हमने एक थ्योरम भी डिस्कस किया था कि हम रिंग की Subring शो करवाने के लिए नाइन प्रॉपर्टी शो करवाने से बेहतर है कि हमारे पास एक रिज़ल्ट था कि अगर हमारे पास कोई नॉन एम्प्टी सबसेट हो रिंग का, जिसे हमने एस का नाम दिया था, उसे हम Subring ऑफ द रिंग तब कहेंगे कि अगर हम दो एलिमेंट लें जो कि हमारे पास उसी सबसेट में से बिलोंग करें, यानी हमने सबसेट लिया रिंग का एस और उसमें से दो एलिमेंट लिए हमने ए बी। अब हमने जो दो एलिमेंट लिए हैं सबसेट में से रिंग के, अगर उनका प्रोडक्ट यानी अगर हम ए बी को मल्टीप्लाई करें और उनका जो डिफरेंस है यानी अगर हम ए माइनस बी करें, वो भी अगर हमारे पास एस से बिलोंग कर जाए तो वो हमारे पास Subring ऑफ द रिंग कहलाएगी। यानी कि बजाय इसके कि हम रिंग की तमाम प्रॉपर्टीज़ नाइन की नाइन सेटिस्फाई करवाएं और ये शो करवाएं कि वो हमारे पास Subring है, अगर हम जस्ट ये दो रिजल्ट शो करवा दें तो मीन्स कि वो हमारे पास Subring कहलाएगी। अब क्योंकि हमने सेंटर ऑफ द रिंग को Subring शो करवाना है तो इसी थ्योरम को हम यूज़ करेंगे। हम लेट कर लेंगे कि let A B belong to G of R, क्योंकि हम सेंटर को शो Subring शो करवाना चाहते हैं और सेंटर को हम जी ऑफ आर से रिप्रेजेंट करते हैं।
आर यहाँ पे हमारे पास रिंग है। अब हम यहाँ दो एलिमेंट ले रहे हैं सेंटर ऑफ द रिंग में से, तो वो एलिमेंट किस तरह के हमारे पास होंगे कि ए आर इक्वल होगा आर ए और बी आर इक्वल होगा आर बी। यानी यहाँ पे जस्ट हमने सेंटर ऑफ रिंग के एलिमेंट्स राइट किए हैं जो कि इस फॉर्म में हमारे पास होते हैं for all R belong to R. अब हमने दो प्रॉपर्टीज सेटिस्फाई करनी है कि एक तो डिफरेंस हमारे पास सब सेट में से बिलोंग कर जाए, दूसरा ये कि उनका प्रोडक्ट भी हमारे पास सब सेट से बिलोंग कर जाए। तो now consider A minus B of R equal है। अब आर को जब हम अंदर मल्टीप्लाई करवाएंगे तो हमारे पास आएगा A R minus B R. अब यहाँ पे हमने डेफिनेशन राइट की है सेंटर की, तो यहाँ पे हमें पता है कि जो ए आर वो इक्वल है आर ए, तो इस तरह हमारे पास ए आर की प्लेस पे आ जाएगा आर ए, और बी आर हमारे पास इक्वल है आर बी, तो इस तरह हमारे पास बी आर की प्लेस पे आ जाएगा आर बी। अब अगेन जब हम यहाँ से आर कॉमन लेंगे तो हमारे पास आ जाएगा R multiply of A minus B, तो इम्प्लाइज हमारे पास ए माइनस बी बिलोंग कर जाएगा सेंटर ऑफ आर से। यानी हमने यहाँ पे राइट हैंड साइड पे आर को मल्टीप्लाई करवाया ए माइनस बी से और हमारे पास आ गया कि लेफ्ट हैंड साइड पे हमारे पास आर मल्टीप्लाई कर गया ए माइनस बी से, मीन्स के हमारे पास ए माइनस बी बिलोंग कर गया सेंटर ऑफ आर से। अब सेकंड हमने प्रूफ करना है कि जो ए बी वो भी हमारे पास बिलोंग करता है सबसेट एस से। यहाँ पे हमारे पास एस हम किसको ले रहे हैं, सेंटर ऑफ द रिंग को, तो हम लिखेंगे also A B multiply R, यानी हम आर को लेफ्ट साइड से मल्टीप्लाई कर रहे हैं या राइट हैंड साइड से, तो दोनों हमारे पास कम्यूट करनी चाहिए। हमारे पास A B multiply R equal है ए ऑफ बी आर। जब अगेन हम इसको कम्यूट करवाएंगे तो हमारे पास आएगा A of R B. Again जब हम कम्यूट करेंगे तो हमारे पास आएगा ए आर ऑफ बी। इस तरह ए आर हमारे पास इक्वल है आर ए, तो हमारे पास आ जाएगा R A of B equal है। अब यहाँ से जब हम आर को कॉमन ले लेंगे तो हमारे पास आ जाएगा implies R of A B, implies हमारे पास ए बी बिलोंग कर जाएगा सेंटर ऑफ आर से, यानी ये कम्यूट कर जाएगा। तो इसी तरह हमने प्रूफ कर दिया है कि जो हमारे पास सेंटर ऑफ अ रिंग वो हमारे पास है सब रिंग है। तो इस तरह हम ईज़िली किसी भी सबसेट ऑफ रिंग को सब रिंग शो करवा सकते हैं, जस्ट ये दो प्रॉपर्टीज़ यूज़ करके, बजाय इसके कि हम नाइन की नाइन प्रॉपर्टीज़ यूज़ करें रिंग की। तो आई होप आज का लेक्चर आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। अल्लाह हाफिज़।